उत्तर पुदिश के कानपूर से एक संसरी खेस ख़बर सामने आ रहे हैं जो बगवाल से मिलने की बात कहकर महिला तांत्रिक में घर की चोकट पर नी बूर समादी में जाना देख जब पुलिस चोकट पर पहुचे तो पुलिस के भी हो गया उस नमस्कार महिनुत और आप देख रहेंगा मार टाइमस आपसे बता दे घाटमपूर में सजेटी ठाने चेत्र के गाउं में एक महिला तांत्रिक के 48 घंटे की बूर समादी लेने की ख़बर फैल प्रशाशन में हड़कम मजगिया महिला तांत्रिक ने बगवान से मिलने की बात कहकर महिला तांत्रिक ने घर की चोकट पर ली भूर समादी नजारा देख पुलिस वालों के ओड़ गया हुच आपको बता दें मामला है कानपूर के घाटमपूर में सजेती ठाना चेत्र के गाउं में एक महिला तांत्रिक के 48 घंटे की भू समादी लेने की ख़बर फैलते ही प्रशाशन में हड़कम मजगिया महिला तांत्रिक ने बगवान से मिलने की बात कहकर घर की चोकट पर बनाए गड़े में खुद को दफन कर लिया महिला करीब 5 घंटे तक अंदर ही रही खबर मिलने पर पुलिस वाप प्रशाशने के अमला आनन फानन मौके पर पहुचे पुलिस ने महिला को बेहोशी की हालत में समादी से बाहर निकाल कर अस्पताल पहुचाया परिजनों को हिरासत में लेकर पूस्ताच की जा रही है आरोपियों खिलाफ रिपोर्ट दर्च कर जेल भेजे जाने की तैयारी की जा रही है आपको बताते हैं गाउन निवासी किस्तान राम सजीवन प्रजापती की पतनी गोंती ओर्फ गया शरी पिछले कई सालों से तंद्रमंद्र का काम कर रही थी इसी सिलसले में उसके पास कई लोगों का आना जाना भी लगा रहत था बुद्दवार को सुबा करीब नौ बजे पूजा पाठ के बाद भक्तों के सामने गोंती ने घर की चोखट पर खोदे गए गड़े में समाधी ले ली गाओं में आदा दर्जन से अधिक तंत्रिक है सक्रिय थाना सजेति का मड़ा गाओं तंत्रिक का अड़ा बताया जा रहा है जहां बोले भाले ग्रामीलो को मड़ा गाओं की रहने वाली गोमती ही नहीं बलकी आदा दर्जन लोगों ने तंत्र मंत्र के मकड़ जाल फूल रहा है जब कोई बड़ी घटना होती है तो पुलिस हो या प्रशाशन हरकत में नजर आने लगते हैं तंदा होते ही फिर से ऐसे लोगों के खिलाफ कारवाही को दूर शिकायत की अंदेखी भी की जाने लगती है अब को बता दें तंत्रिकों का मकड़ जाल तोड़ने में पुलिस नाकाम कोतवाली छेत्र के भदरस गाउं तंत्रमंद्र के चकर में बच्ची का कलेजा खाने की अमानवी ए घटना लोगों के जहन में अभी भी उतरी हुई है वही फिर से मड़ा गाउं में समाधी लेने की घटना में हलचल मचा दिये ग्रामीर छेत्रों में अभी भी तंत्रमंत्र करने वालों की कमी नहीं है ऐसे लोगों को चिनित कर उनके खिलाफ कारवाही ना किये जाने के चलते दिन पर दिन तंत्रमंत्र का मकड़ जाल बढ़ने लगा है तो ग्रेश कुमार ने कहा कि छेत्र में तंत्रमंत्र के जरिये अंद विश्वास फैलने वालों की शिकायत पर जाज के बाद कारवाई की जाएगी लोगों भी जाग रुपता वियान भी चलाए जाएगा अंगामा टाइम्स भी होगा